नमस्कार, मैं हूं Aunindyo Chakravarty और आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब। मोदी सरकार ने एक बड़ी घोषणा की है। वो क्या है कि अपने पांच सरकारी कंपनियों में अपनी शेयर वो बेच देगी। कौन से पांच कंपनियां हैं? सबसे बड़ी है Bharat Petroleum. आप जानते हैं कभी ना कभी आपने Bharat Petroleum के किसी पेट्रोल पंप में अपने बाइक या गाड़ी में पेट्रोल या डीजल तो ज़रूर डलवाया होगा। और दो बड़ी कंपनियां हैं, एक है Shipping Corporation of India जो कि भारत का सबसे बड़ा शिपिंग कंपनी, जहाज़ बनाने वाली कंपनी है, और है कंटेनर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। आपने मालगाड़ी ज़रूर देखा होगा, सबसे बड़ी मालगाड़ी बनाने वाली कंपनी कंटेनर कॉरपोरेशन है। और साथ में दो ऐसे कंपनियां हैं जो पानी से बिजली तैयार करती है, जिसको हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कहा जाता है। दो हाइड्रो इलेक्ट्रिक कंपनी है, एक है NEEPCO और दूसरा है THDC. इन सब में सरकार या तो अपनी पूरी शेयर बेच देगी या कम कर देगी। सारे कंपनियां आप देखिए, ये भारत के आर्थिक सुरक्षा के लिए जरूरी है। जो पांच कंपनियों की मैं बात कर रहा हूं, इनमें से चार मुनाफा कमाती है, फिर भी इनको बेचा जा रहा है। साथ में याद रखिए, ये पांच कंपनियों में लगभग बाईस हजार लोग काम करते हैं। तो जो प्रधानमंत्री कहते हैं कि मैं देश बिकने नहीं दूंगा, वही प्रधानमंत्री की सरकार इन रत्नों को बेचने क्यों जा रही है? इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। पिछले तीन दशकों से आपने सुना होगा कि सरकार को कंपनी नहीं चलाना चाहिए। अर्थशास्त्री कहते हैं कि सरकारी कंपनियों को प्राइवेट को दे देना चाहिए, उनको बेच देना चाहिए, वही अच्छी तरह से इनको चला सकते हैं। इसको कहा जाता है Privatisation, यानी कि निजीकरण। और इन सब को अर्थशास्त्री कहते हैं आर्थिक सुधार, यानी कि इकोनॉमिक रिफॉर्म। लेकिन जब देश आज़ाद हुआ था तब आप याद रखिए कि बहुत सारे चीज़ों में निजी कंपनियां निवेश नहीं कर पाती थी क्योंकि उनके पास पूंजी नहीं था। वो कौन-कौन से हुए? बिजली एक बहुत बड़ी जगह थी, रेलवेज था जहां पर प्राइवेट सेक्टर निवेश नहीं कर पाती थी, खदानों में निवेश नहीं कर पाती थी, जहाज़ चलाने में भी प्राइवेट सेक्टर के पास उतना पैसा नहीं था। अब आप देखिए ये सारी कंपनियों का जिनका विनिवेश हो रहा है कहीं ना कहीं इन्हीं सेक्टर में है। एक और बड़ा सेक्टर जो बाद में उभर कर आया वो है ईंधन का सेक्टर, जो आपका हुआ पेट्रोल डीजल वगैरह। क्या होता है वहाँ पर? कच्चा तेल देश में आता है, उसको रिफाइन किया जाता है, पेट्रोल डीजल बनता है, फिर आपके पेट्रोल पंप तक पहुंचता है, फिर आपके गाड़ी ट्रक, बाइक वगैरह में वो जाता है। और ये बहुत ज़रूरी है उद्योगीकरण के लिए, किसी फैक्ट्री चलाने के लिए। इन सभी चीज़ों में सरकार का रोल सबसे बड़ा रहा शुरू से ही। आप देखिए, अगर हम बैंक की देखें तो सरकारी बैंक सबसे ज़्यादा उद्योग को लोन देती है। अगर हम मशीन देखें तो BHEL जैसे कंपनियां सबसे ज़्यादा मशीन बनाती है देश में। अगर हम कच्चा माल की बात करें तो खेतों से कच्चा माल तो आता है, साथ में खदान, कोयला जहाँ पे बनता है या स्टील वगैरह बनता है, वो सारा कहाँ से आता है? या तो स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया जो कि देश का सबसे बड़ा स्टील कंपनी है, या कोल इंडिया जो कोयले के खदानों से कोल निकालकर हमको देती है। फैक्ट्री चलाने के लिए बहुत ज़रूरी होती है ऊर्जा। और ऊर्जा क्या-क्या होता है? एक है बिजली। बिजली कहाँ से आता है? ज़्यादातर सरकारी कंपनियों से ही आता है, एनटीपीसी जैसे कंपनी से आता है। साथ में मैंने कोयले की बात आपको कह दी है, कोल इंडिया से कोयला आता है। और पेट्रोल डीजल, इसकी भी ज़रूरत होती है। पेट्रोल डीजल कहाँ से आता है? कच्चा तेल खाड़ी के देशों से लाया जाता है, यहाँ पर उसको रिफाइन किया जाता है और फिर सारा जो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है उससे पेट्रोल डीजल पहुंचता है। इसमें ज़्यादातर देश के अंदर सरकारी कंपनियां हैं, जैसे कि इंडियन ऑयल है, HPCL है और BPCL है, यानी कि Bharat Petroleum. फिर माल को यहाँ से वहाँ ले जाना पड़ता है, वो कैसे होता है? मालगाड़ियों से होता है। मैंने पहले ही आपको बताया कि कंटेनर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, जहाँ पर सरकार अपना शेयर कम कर रही है, वो सबसे बड़ी मालगाड़ी बनाने वाली कंपनी है। हमारे देश में शुरू से ही उद्योग के लिए बहुत सारा कच्चा माल या मशीन बाहर से आता है, मतलब उसको इंपोर्ट किया जाता है। वो कैसे आता है? जहाज़ से आता है। और इसीलिए Shipping Corporation of India बनी थी, ताकि ऐसे चीज़ें बाहर के देशों से हमारे देश में लाया जा सके। Shipping Corporation of India का बहुत सारा माल जो आता है वो सिर्फ कच्चा तेल और कोयला भी है, जो मैंने आपको कहा हमारे देश में ऊर्जा के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इन सभी कंपनियों की एक टाइम पर हमारे देश के प्राइवेट सेक्टर यानी कि उद्योगपतियों को बहुत ज़रूरत थी, क्योंकि ये सब जो सर्विस देते थे या जो चीज़ें बेचते थे वो सरकार प्राइवेट सेक्टर को कम दाम में बेच कर देती थी और उसी से प्राइवेट सेक्टर फिर मुनाफा करती थी। अब क्या है, प्राइवेट सेक्टर को इनकी ज़रूरत नहीं है, प्राइवेट सेक्टर के पास काफ़ी पैसा आ गया है, तो ये कंपनियां वो खरीदना चाहती है। ये कंपनियां कितना मुनाफा या घाटा करती है, इसको बताने से पहले एक चीज़ मैं आपको याद दिला देता हूं कि पब्लिक सेक्टर कंपनी मतलब मोदी जी की कंपनी नहीं है, ये हमारी कंपनी है, पब्लिक की कंपनी है, हमारा मालिकाना हक है इस पर। तो जब इनको बेचा जा रहा है किसी प्राइवेट कंपनी को, इसका मतलब हमारा मालिकाना हक किसी और को दिया जा रहा है।
और ये सरकार क्यों कर रही है? क्योंकि सरकार के पास टैक्स का पैसा उतना नहीं आ रहा है। सरकार ने कॉर्पोरेट सेक्टर को टैक्स का छूट दे दिया है। खबर ये भी आ रही है कि जो स्पेक्ट्रम से टेलीकॉम कंपनियों से लेना था वो भी अब दो साल तक नहीं लिया जाएगा। यानी कि बड़े बिजनेस को, बड़े पूंजीपतियों को दिया जा रहा है छूट और गरीबों पर सरकार खर्चा नहीं कर पा रही है। इसलिए हमारी ही कंपनियों को सरकार प्राइवेट सेक्टर को बेच रही है कि वहां से पैसा आएगा और सरकार अपना काम चला सकेगी। अब बात करते हैं मुनाफे की। तो अगर आप बात करें BPCL यानी कि Bharat Petroleum की, उस पर हमने एक पूरा शो किया है, वो आप ज़रूर देख सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करके उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में भी डाल देंगे, वो भी आप देख लीजिए। ये अच्छा मुनाफा करने वाली कंपनी है, इसको बेचने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये कंपनियां सरकार को डिविडेंड भी देती है और बहुत सारा टैक्स भी देती है। लेकिन इसको अभी मत क्लिक कीजिए, बाद में आकर इसको क्लिक कीजिएगा, देखिएगा। ये वीडियो आप पूरी तरह देख लीजिए। मैं कंटेनर कॉरपोरेशन की बात करता हूं। ये भी प्रॉफिट मेकिंग यानी कि मुनाफा कमाने वाली कंपनी है, इसमें भी बेचने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये नहीं कि ये ज़्यादा मुनाफा कमाएगी अगर ये निजी क्षेत्र में चली गई। हाँ, Shipping Corporation of India में थोड़ा बहुत लॉस ज़रूर होता है, लेकिन बहुत सालों तक ये कंपनी लगातार प्रॉफिट यानी कि मुनाफा बनाती रही है। और अगर मुनाफा नहीं बना पा रही है इस वक्त, अगर वो कमा नहीं पा रही है, इसका एक कारण है सरकारी रेगुलेशन। जिन दो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर कंपनी की बात मैंने की है आपको, एक है NEEPCO और दूसरा है THDC, ये निजी कंपनियों को नहीं बेचे जाएंगे। ये किसको बेचे जाएंगे? नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन यानी कि एनटीपीसी को। एनटीपीसी इनको खरीदेगी और कहा जा रहा है लगभग दस हजार करोड़ रुपए देकर खरीदेगी। लेकिन इन दोनों कंपनियों का अगर आप कर्ज जोड़ ले तो वो लगभग दस हजार छह सौ करोड़ है। इसमें एनटीपीसी के खाते में आएगा लगभग साढ़े नौ हजार करोड़, क्योंकि THDC में सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि केंद्र सरकार का हिस्सा लगभग पचहत्तर प्रतिशत है। तो आप देख लीजिए कि पूरा अगर कर्ज उठाना पड़े और साथ में जो सरकार का हिस्सा खरीदना पड़े तो लगभग उन्नीस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए देना पड़ेगा एनटीपीसी को। मार्केट में इसका दाम है सोलह से सत्रह हजार करोड़, यानी कि एनटीपीसी से सरकार लगभग ढाई हजार करोड़ ज्यादा ले रही है। तो एक तरफ सरकार मुनाफा करने वाली कंपनियों को, निजी कंपनियों को बेच रही है और दूसरी तरफ सरकार अपने ही कंपनी को ज़्यादा पैसे में अपनी कंपनियां बेच रही है। ऐसा ही किया गया था ONGC के साथ, जब ONGC को बताया गया था कि आप GAIL को खरीद लो। जब प्राइवेट सेक्टर के हाथ में ये कंपनियां जाएंगी तो नौकरियां जानी ही है, ये होता है, हर वक्त होता रहा है। तो कहाँ मोदी सरकार ने कहा था कि मैं देश नहीं बिकने दूंगा, लेकिन आप अगर आज किसी भी Public Sector Units में काम कर रहे हैं तो आपको लग रहा होगा कि ये सरकार कह रही है कि मैं आपकी नौकरी नहीं टिकने दूंगा।